सो गाइस, आज का जो टॉपिक है कि how to create wealth through invest in mutual fund, तो इसके बारे में आज हम मैं आप लोगों के साथ बात करने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले इस टॉपिक के ऊपर बात करें उससे पहले मैं थोड़ा मेरे बारे में आपको बताना चाहता हूँ कि आप लोग पहली बार अगर इस चैनल पे आए हो तो आपको शायद नहीं पता होगा, लेकिन जो लोग मुझे काफ़ी टाइम से जानते हैं उन लोगों को पता हो पता है ये सब चीज़ें। तो कहने की बात ये है कि टेक्निकल एनालिसिस की जब बात होती है तो मैं दो टू थाउजेंड सेवन से मैं टेक्निकल एनालिसिस कर रहा हूँ चार्ट्स के ऊपर, और टोटल एक्सपीरियंस अभी आज की डेट में आपको बताऊँ तो 14 इयर्स से ज़्यादा है। अब टेक फंडामेंटल्स की बात करता हूँ तो फंडामेंटल एनालिसिस मैं 2014 से कर रहा हूँ, तो उसके अंदर मेरा टोटल सेवन इयर्स का एक्सपीरियंस है। तो यही मेरा एक्सपीरियंस के साथ आप काम करोगे तो आपको वेल्थ क्रिएट कैसे होगा मैं आपको वो सब बताऊंगा। आपका मेरा प्रोफाइल देखना हो तो लिंक्डइन के ऊपर मेरा प्रोफाइल है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मैंने दिया गया है कि मैं क्या पढ़ा लिखा हूँ, कितने सालों का एक्सपीरियंस है, कौन सी फील्ड में एक्सपीरियंस है, वो भी आप लोग देख सकते हो। वहाँ पर भी मुझे फॉलो करना है तो आप ज़रूर से मुझे फॉलो कर सकते हो। सो रिसेंटली ही अभी हम बात करते हैं तो मैंने mutual fund डिस्ट्रीब्यूशन का जो एन I S M का थ्रू जो वेबसाइट एग्ज़ाम होता है वो मैंने अभी पास किया हुआ है, तो वो सर्टिफिकेट भी आपको बताऊंगा अभी। तो इसमें काम करते हुए हम किस तरह से अपनी वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं वो उसका पूरा गाइडेंस मैं आपको दूंगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पर एक डिस्क्रिप्शन में जो लिंक बताया हुआ है उसके थ्रू आपको एक अकाउंट ओपन करना है। अकाउंट ओपन करने के बाद फ्री टाइम में आफ्टर मार्केट आवर्स आपको मुझे फ़ोन करना है और आपकी प्रोफाइल मुझे बतानी है। आपकी प्रोफाइल और आपके आ, आपके पास कितना फंड अवेलेबल है वो देखने के बाद मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आपको कौन से फंड के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए, कितने टाइम के लिए करना चाहिए। तो वही सब गाइडेंस मैं आपको दूंगा। अब मेरे पास क्यों आना है, मार्केट में बहुत सारे लोग अवेलेबल हैं, तो बहुत सारे लोग को जो जानते हो आप लोग वो डिस्ट्रीब्यूशन का काम कर रहे हैं, तो पहले उसको चेक करो कि क्या उसके पास शेयर मार्केट का उतना नॉलेज है, क्या उसके पास फंडामेंटल एनालिसिस उसे आता है, क्या टेक्निकल एनालिसिस उसे आता है, क्या वो मार्केट में इतना एक्टिव है।
मेरी चैनल है, मैं पूरा एक्टिव रहता हूँ और पूरा एनालिसिस आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। क्या परफॉर्मेंस है वो आपको पता है। और दूसरा, अब दूसरे लोगों के पास जाओगे तो मे बी पॉसिबल कि मार्केट में जो लोग काम करते हैं बेस्ड ऑन माय एक्सपीरियंस, वो आपको ऐसे फंड सजेस्ट करेंगे कि जिसमें उनका कमीशन ज़्यादा मिल, मिलता होगा रेदर देन रिटर्न, ठीक है। बट आप मेरे पास आओगे तो मैं उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करूँगा कि आपकी प्रोफाइल के हिसाब से आपको कौन सा बेस्ट फंड मैं आपको सजेस्ट कर सकूँ। समझ में आ रहा है guys? So this is the main benefit. और मैं उसके लिए कोई एडिशनल चार्जेस भी नहीं ले रहा हूँ। आपको सिर्फ जो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है, आप वहाँ पर अकाउंट ओपन कीजिए, मेरे कांटेक्ट में रहिए, मुझे अपनी फाइनेंशियल कंडीशंस बताइए, उस हिसाब से मैं आपको गाइड कर लूँगा, ठीक है। तो ये रहा पार्ट वन। अब मैं आपको अब मेरा सर्टिफिकेट भी बताता हूँ और मेरा एक विजिटिंग कार्ड भी आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो किसी को भी कुछ भी जानना हो, कुछ भी करना हो, तो आप मुझे ज़रूर से कांटेक्ट कर सकते हो। सो, सो ये रहा मेरा एन आई एस एम का सर्टिफिकेट। एग्ज़ाम डेट है मेरा ट्वेंटी सिक्स दिसंबर 2021 और आई गॉट 80 मार्क्स, ठीक है, आउट ऑफ 100। सो पान नंबर मैंने हाइड कर दिया है सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू। तो ये मेरा सर्टिफिकेट है और मेरा विजिटिंग कार्ड ये रहा, ये मेरा विजिटिंग कार्ड है। सो, अगर आप लोगों को कुछ भी हेल्प चाहिए फाइनेंस रिलेटेड तो आप ज़रूर से मेरा कांटेक्ट कर सकते हो। मेरा नंबर भी यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। तो किसी को भी कुछ भी काम हो तो आप ज़रूर से मुझे कांटेक्ट कीजिए, मैं डेफिनेटली आपकी हेल्प ज़रूर से करूँगा। सो गाइस, जैसे कि मैंने आपको बताया, मेरा सर्टिफिकेट भी मैंने बताया, मेरा विजिटिंग कार्ड भी मैंने बताया। अब पूरा पिक्चर आपके सामने क्लियर है कि आपको एसआईपी करना है, mutual fund में इन्वेस्टमेंट करना है, तो आप ज़रूर से मेरा कांटेक्ट कर सकते हो। मैं डेफिनेटली आपको बहुत ही अच्छे से गाइड करूँगा। मेरा एक्सपीरियंस इतने सालों का आपको बहुत काम आएगा। ये सब चीज़ें आप खुद भी कर सकते हो, लेकिन लॉन्ग रन में आप देखने जाओगे तो जो 3-4% का रिटर्न का जो गैप होगा वो कंपाउंडिंग में बहुत ज़्यादा इफेक्ट करेगा आपको, ठीक है। सो इसी वजह से कोई फाइनेंशियल एक्सपर्ट की सलाह लेके आप लोग करोगे तो बेनिफिट आपका ज़्यादा है उसमें, ठीक है। सो आपको कोई भी हेल्प चाहिए आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। Good bye friends, take care, see you soon.